hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका remedies and recipes for you में। तो आज मैं आपको बहुत ही इजी तरीके से भिंडी की सब्जी बनाना बताऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने आधा किलो भिंडी लिया है और इसे मैंने अच्छे से धो करके इसका पानी अच्छे से सुखा लिया है। तो अब इसे हम काट लेते हैं। भिंडी को मैंने इस शेप में काट लिया है, आप किसी भी शेप में काट सकते हैं इसे। ऑयल जो है गर्म हो गया है, तो अब हम इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे। फिर हम इसमें कटे हुए भिंडी को डालेंगे पूरा। हाई फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए चम्मच चलाते हुए पका लेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। पाँच मिनट के लिए और पकाएंगे और बीच-बीच में चम्मच चलाते रहेंगे। तो अब मैं इसमें प्याज डालूंगी कटे हुए। प्याज जो है पक चुके हैं, तो इसमें मैं दो चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ। उसके बाद आधा चम्मच मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ। इसे हम मिक्स कर लेंगे और एक मिनट के लिए पका लेंगे। अब मैं इसमें एक बड़ा साइज़ का कटा हुआ टमाटर डाल रही हूँ। टमाटर को भी हम दो मिनट के लिए पका लेंगे। भिंडी को मैं इसमें कवर कर रही हूँ ताकि ये अच्छे से पक जाए टमाटर। टमाटर भी पक चुके हैं, तो इसे हम मिक्स कर लेते हैं। तो अब मैं इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल रही हूँ। नमक हम लास्ट में ही ऐड करेंगे। नमक को भी हम इसमें मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद एक मिनट के लिए पका लेते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से बन कर के तैयार हो गई है हमारी भिंडी की सब्ज़ी। सब्ज़ी हमारी बन चुकी है, तो इसे मैं एक बाउल में डाल देती हूँ।
बहुत ही इजी तरीके से और बहुत ही कम मसालों के साथ बहुत टेस्टी और हेल्दी भिंडी की सब्ज़ी जो है बन के तैयार हुई है। तो प्लीज़ दोस्तों एक बार ज़रूर बनाइए इस तरीके से और मुझे बताइएगा कि आपको कैसी लगी है भिंडी की सब्जी। दोस्तों अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.